नमस्कार आज हम लोग हैं गुच्चु पानी इसको रोवर्स के भी बोलते हैं तो सबसे पहले आप यहां का ग्यू देखिए मैं आपको कुछ चीज यहां पर सबसे पहले इंफॉर्मेशन देता हूं यहां पर जो टिकट है उसका जो कॉस्ट है वो जो मूल उने लिजारत कर दिया है पहले 25 रुपए लगता था अब 15 रुपए कर दिया है 25 से लेकर 35 कर दिया है और अपना अगर गाड़ी लेकर के आप आते हैं तो उसका बहुत अच्छा खासा यहां पैसा यहां पर बसूले लगी है हम लोग रोवर्स केप के दरवाजे पर पहुंच गए हैं सबस यह देखिए हम लोग यहां से यह जो केप सुरू होती है वो यहां से होती है एक नदी है इस नदी का नाम तॉन्स है जो कि मसूरी से आ रही है और यह नदी बनाती है लोवर्स केप यह देखिए हैं आपको सारी चीज़ां दिख रही होगी यह एक एक अब अब चै का एक सिद्धान्त है जिसमें क्या होता है बिलेन जिसे सॉल्यूशन बोलते हैं अगर कोई छेतर चुना प्रधान है और उसके अंदर से कोई नदी प्रवाहत होने लगे तो वो धिरे-धिरे क्या करते हैं उस छेतर को उस छेतर के जो अंदर होती है जो कोमल चट्टान जिसमें चुना होता है उनको भोल देती है और कठोर चट्टान ये थावत बनी रहती है तो जो रोवर्सकेप का निर्मान किया है वो इसी प्रवाण चेतर था यहां की जो कठोर चट्टान है वो तो खड़ी रह गई और तो जो उसमें चुना था वो गुल करके नीचे बैठ गया और इसी विज़े से इसका निर्मार हुआ है और इसी वज़े से इसको रोवर्स अइसी बजह से यह कास्ट इसखल किलती है यह यह चुना प्रधान जगह पर ल्रमत हुई है और यह देखने में ऐसा लगता है कि बिल्कुल हम गुफा के अंदर जा रहे हैं इन इस देने रोवर्स गुफाएं भी बोलते हैं कहानी ऐसी थी कि पहले बोला जाता था कि इस चेतर में जो भी दिरादून के अंदर डाउकू थे लोटे रहे थे वो आते थे और खुलिस से बचने के लिए वह इस गुफा के अंदर घुज जाते थे और फिर खुलिसवालों को वो बिल्टे नहीं थे इस बिल्या से स्कंदल में रोवर्स से पढ़ता थे अब थोड़ा सा अंदर की और चले आप पेंड को थोड़ा सा आप उपर जरूर कर गिए बरनाब पूरी तरह से भींग जाएंगे इस सम्रचना आप देखते चलिए हैं पुड़ा पानी की कमी है लेकर समल की जरूर चलना अगर आप मुवायल वाल लेकर आ रहे हैं तो समल की जिरूर चलिए और चपपल में आएं जूते में ना आए बनादर अमी तो आपको यहां चले में बहुत जादा दिक्कत होगी चपपल पर आईए और नहीं है तो बाहर दस रुपे के सास्थ चपपल मिल भी जाती है लेकर अगर चपपल पर आएंगे तो ज्यादा बहतर र अगर अगर आप रोबर्सकेप में आते हैं अगर आप रोबर्सकेप में आते हैं आप नहाने का प्रोग्राम है तो आप किस चासकते ही придu कि देखे बहुए देखिए मैं नहाऊंगा नहीं किरूकि सर्दी का सीजन चाप दा भार है कमस के अंदर जा सकते हैं और वो देखे का तुमल से घढ़ना दिख होगा करा है अब आप नाना चाहिए तो आप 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 देखें तो गुफाएं बहुत जादा है देखें एक गुफाएं नीचे की हो एक गुफाएं उपर की हो और मैं इसको जियान दिखाँ तो यहां पर बहुत सारी ऐसी जिक जहां पर गुफाएं भी गुफाएं है यह जो है चुना प्रदान चेतर था जिसको नदी द्वारा काट लिया गया और उसके कटाओ की वज़े से यह स्थला कृतियां बनी है जोग्रफिया ने कास्ट इस चीजे अगर आप यूरोप में जाते हैं और आप कभी यात्रा करते हैं यूगोसलाविया की प्रूस की फ्रांस के लेरिन चेतर की लेपीज चेतर की तो वहाँ पर आपको यह ज्यादा तर देखने को मिलेगी चुकि देरादुन में चुना भग अधिक है इस वज़े स आपको यह जोड़े से यह यह फिरकार की अंधी घाती है और यहां पर आप देखिये पामी गिर रहा है कि आगे Daha घुली стенह्ट्राण में था कि यहाँ जादा अच्छा है यहांि लेकिन जो लूग आते हैं गर्म्य हम पाटी करने के लिए नहाने की अद्रिस से जाते हैं ज तोड़ा सा अंदर जाके आपको दिखा है। यह देखें, आप दिखें अंदर आना समल की पहर जरूर रखी है। अगर आप मुबायल या कैमरे से इसकी प्रूपन के बाए हैं, तो आप समल की पहर दिखा है। इसकी आपको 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 प्रूपन की पूपन की इदा रहे है। यहां से लगाता का पानी यह दा रहे है। अगर आप ओबर देखें, तो दो लोग इसके पीखे जा रहे हैं तो वह उपर से बुज़ते हैं। अगर आप नीचे जा रहे हैं तो आप यहां से नीचे जा सकते हैं। नीचे छोटा सा जड़ना बना हुआ है। काफी बड़ा जड़ना उसकी आवाद भी आपको आ रही होगी। तो इस देखें लोग उपर की और जा रहे हैं। एक धर्णा आपको यहां भी दिखेगा यह दिखेगा यह दिखेंगे मीचे की और एक धर्णा है वगर आप शिवर जाते हैं तो धिंग सकते हैं यह देखिए उपार यहां पे यहां एक वादे का पिछाद हो रोगा है यह देखिए बाइब आपिए हैा, इंडना है आपिए है और आपिए और रहा है जा बेहे घह नहीं कि बादाए है कि काफी लंबा है कि उतना बढ़ते जाएंगे आपके विसी सामचना इसके उपर साइड उन्हों ने छोटा सा बांद बना रखा रहे है उसका उद्धिस यही है कि आपके इनका बहुत अप्छा देता है यहां का जो पंकाट एरिया है उसको पंकरेड़ा आपता है हाई इच इसके अपर बनाया हुआ है कि अगर कुछ समय बाद ऐसा लग रहा है जिस तरह से आपको उस्माद आपको नीचे इसका पानी भी रहा होगा बिल्कु कम होता जा रहा है ओपर से नदी जहां से आता है वह भी शूपने शूरू होगे तो प्रॉलम एक रही हो जाएगी वर दोख बानव भी बनानी की बाद सुझ्ण रहे है अपने चोटे स्थानी श्थान का अताकि क्या किया जा सके यहां का पानी को अस्ताना गच्चित किया जा सके पानी सरक्षत करने का अद्धिस लगबग वही है कि इस शेत्र में यह पूरश प्लेस है जिसमें पानी की सप्लाई बनाई रखी गया सकी तुकि आपके कता है कि यह सब जल है तो यह परेटा की स्थर है पानी कम हो गया कि परेटा की स्थर सिर्फ अपसेश बचेएगा यह फ्यास में पढ़ेंगे कि ऐसी कोई केश थी अभी जो इस्थानी देरा दूब हैं वह तो बहुत कम आते हम भी लगबग 6-6 साल बाद आ रहे हैं हम पर तो कमी आते हैं और जो बाहर के पूर दिखने के लि रहता है कि हम यहां पर जाएंगे कुछ इंजवाई करेंगे आप पुरानी उन्होंने वीडियो देखे होते हैं आप पुरानी इमेजिस देखी होती हैं तो उनकी दुमात में कुछ अलगी प्लान चिर रहा होता है लेकिन यह जब उन्हें ऐसा नहीं मिलता तो उनका मन में इसका है यह है वो एक बड़ा वाला तो अगर आप गर्वियों में आए तो आप नहां सकते हैं तो कई बार तो क्या होता है लोग यह ना आते हैं उनकी पर बड़ा सा पत्तर कर जाता है इसका प्ला जोना है यह जाता ना यह उसे काता सबसे समख के आप जाता है सामने वालो भाई में तो भी चुक्त नहीं इपाले जी तो इसके वाद आप सीजे पूचेंगे नहीं बिजर गिया रहा है साम कि रादों के फलो ताल देगा प्रवर्वर्स केव पीछे आपको पूरी चूना प्रधान फित्र में नजी द्वारा अपरदेद असला केवतिया है थैंक्स पर विजिटिंग दिखाया है नहीं से आपको अंदर आना है और यह देखिए वेलकम टू उच्छुपानी तो वर्सकेव दिखा हुआ और साम में आपको मैं यह दिखा देता हूं अदर जो टुवेस्ट प्लेस है यह देखिए माल सीडियर पार्क है साज़दार आए अफराई है तपकेश्वर है यह देखिए मसुरी लेख है दुद्धर टेंपल है यह दिखिए सारा इसमें लिया गया है और किलोमेटर लेख साम में तिखाय गया है यह देखिए तो बने रही है हमारे साथ